मानव कंकाल दो भागों में बांट सकते हैं, एक अक्षीय कंकाल axial skeleton, एक उपांगीय कंकाल apendicular skeleton. अक्षीय कंकाल यानी कि जहां पर अक्ष, अक्षीय कंकाल मतलब अक्ष पर, अपने अक्ष पर, जैसे पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है ना, ये पृथ्वी है, इसका ये पृथ्वी है गोलाकार, ये अपने अक्ष है एक, पृथ्वी में एक डंडा खोज दे तो वो अपने अक्ष उसके चारों ओर घुमा दे तो अपने अक्ष पर घूमेगी। उसी प्रकार से एक मनुष्य बना दे यहाँ पर, जैसे ये एक मनुष्य है, इसका मुंडी है ये, हाँ ये एक मनुष्य है, इसका हाथ ही है, एक पैर है, ये इसकी मुंडी है। तो इस मनुष्य की मुंडी से एक, इसके सर से एक डंडा खोस दें, एक छड़ डाल दें इसके शरीर में, और इस छड़ के सहारे इसको घुमा दें तो इसको एक्सिस बोलेंगे। और ये छड़ निकलेगा कहाँ से ये मुझे नहीं पता है, आपको समझ लेंगे। तो ये छड़ जो है कि इसके सहारे अगर घुमाएंगे तो इसको एक्सिस बोलेंगे। तो इसका मतलब है कि एक्सिस मतलब अक्ष, अक्ष बोलेंगे। तो अक्षीय कंकाल किसे बोलेंगे? इसी को अक्षीय कंकाल बोलेंगे, इसी को। यानी कि कहने का मतलब कि हाथ और पैर को छोड़कर बाकी सब अक्षीय कंकाल में आएगा। उपांगीय कंकाल, आदमी बोलते हैं ना कि मार देंगे तो अपंग, अपंग हो जाओगे, इतना मारेंगे अपंग हो जाओगे। यानी कि लोग अपंग कैसे होते हैं? उनके हाथ डिस्टर्ब हो जाते हैं, डैमेज होते हैं, हाथ डैमेज होते हैं अथवा पैर डैमेज होते हैं। जब हाथ अथवा पैर डैमेज हो जाते हैं तो उसे उन्हें ही अपंग बोलते हैं। तो उपांगीय कंकाल में क्या आएगा? हाथ और पैर की हड्डियां, हाथ और पैर की हड्डियां उपांगीय कंकाल में आएगी। अक्षीय कंकाल, इसमें आती है सिर की अस्थियां, सिर की पूरी उरोस्थि, स्टर्नम। स्टर्नम एक सीने की हड्डी होती है जहां से पसलियां जुड़ती हैं, उसी को स्टर्नम बोलते हैं। उसके बाद पसलियां और रीढ़ की हड्डियां, रीढ़ की हड्डी ये पीछे कशेरुकाएं, यहाँ से पीछे पीठ पर जो बीच में होती हैं उन्हें रीढ़ की हड्डी कहते हैं, अभी दिखाएंगे। उपांगीय कंकाल में हाथ और पैर की अस्थियां आती हैं, तो हाथ की अस्थियां और पैर की अस्थियां, यानी कि हाथ की अस्थियां को बोलते हैं अग्रपाद। एंड अंश मेखला, अंश मेखला का मतलब कि हाथ की अस्थियां जहां से शरीर से जुड़ती है उसी को अंश मेखला कहते हैं। होता है ना मैथ में अंश बटे हर, अंश बटे हर होता है तो अंश ऊपर होता है, तो ये अंश मेखला कहाँ होगी? ऊपर वाली। ऊपर का मतलब कि हाथ वाली में, और पैर वाली में तब क्या होगी? श्रोणी मेखला। पश्चपाद का मतलब पैर और एंड श्रोणी मेखला। अस्थि कंकाल में, मानव कंकाल में 206 हड्डियां होती है, तो आपको पता ही होगा 206 अस्थियां होती हैं। अक्षीय कंकाल में होती है 80, अक्षीय कंकाल में हड्डियों की संख्या अस्सी होती, अक्षीय अस्सी अक्षीय अस्सी, एक ही एक ही प्रकार का याद कर सकते हैं, अक्षीय अस्सी। उसके बाद उपांगी कंकाल के लिए कितनी बची? एक सौ छब्बीस। अस्सी यहाँ हो गई तो एक सौ छब्बीस बची। अस्सी में से अक्षीय कंकाल में अस्सी तो अस्सी में से उनतीस अस्थियां सिर की अस्थियां हैं। एक अस्थि स्टर्नम है, यानी कि सीने की अस्थि। बारह जोड़ी पसलियां होती हैं। बारह जोड़ी का मतलब कि चौबीस चौबीस पसलियां होती हैं। कशेरुकाएं की संख्या छब्बीस होती है। अग्र उपांगीय कंकाल में क्या होता है? अग्रपाद एवं अंश मेखला। अग्रपाद एवं अंश मेखला तथा पश्चपाद एवं श्रोणी मेखला। इसमें होती है बत्तीस प्लस बत्तीस। बत्तीस प्लस बत्तीस। बत्तीस बत्तीस मतलब कि एक हाथ में अंश मेखला को लेकर बत्तीस, दूसरे हाथ में भी अंश मेखला को लेकर बत्तीस। इसमें पश्चपाद में होती है श्रोणी मेखला में इकतीस प्लस इकतीस। इकतीस इकतीस मतलब कि एक पैर में श्रोणी मेखला को लेकर इकतीस, दूसरे पैर में भी श्रोणी मेखला को लेकर इकतीस। तो कितना हो जाएगा? इकतीस इकतीस बासठ और बत्तीस बत्तीस चौंसठ। तो ये चौंसठ और बासठ एक सौ छब्बीस हो गया। एक सौ छब्बीस चाहिए हमें। तो इस प्रकार से हड्डियों का वितरण होता है। बारी बारी से देखते हैं, सिर की अस्थियां, स्टर्नम को देखेंगे, पसलियां, रिब्स, अग्रपाद और पश्चपाद को देखते हैं बारी बारी से।